नमस्कार, मैं हूँ साक्षी और आप देख रहे हैं City Big News. हिसार का सेक्टर 13 जो आज एजुकेशन हब के रूप में दिन प्रतिदिन विकसित हो रहा है, जिसका श्रेय जाता है यहाँ पढ़ा रहे टैलेंटेड टीचर्स को। ऐसे ही एक टीचर से मुलाकात हुई City Big News की, जिन्होंने बहुत छोटी उम्र में पढ़ाना शुरू किया और आज उनकी मेहनत के बलबूते पर उनका कोचिंग सेंटर ऊंचाइयाँ छू रहा है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं अभिषेक मिश्रा क्लासेस की, जिन्होंने 2006 में सिर्फ 10 बच्चों से अपने कोचिंग सेंटर की शुरुआत की थी और आज हरियाणा के सबसे चहेते फिजिक्स टीचर की श्रेणी में शामिल हो चुके हैं। आखिर क्या खास है अभिषेक मिश्रा क्लासेस में? अभिषेक मिश्रा क्लासेस हरियाणा की एकमात्र ऐसी क्लास है जहां फिजिक्स जैसे टफ सब्जेक्ट को स्मार्ट क्लास में एनिमेशन के जरिए पढ़ाकर मज़ेदार बनाया जाता है। इसके अलावा सभी लेक्चर्स कोचिंग सेंटर की ऐप पर भी उपलब्ध हैं, जिससे लेक्चर्स मिस होने पर बच्चे दुनिया के किसी भी कोने में बैठकर लेक्चर्स देख सकते हैं। टॉप रैंक लाने के लिए कैसे होनी चाहिए तैयारी, आइए सुनवाते हैं आपको अभिषेक मिश्रा की जुबानी।
साथ हैं अभिषेक मिश्रा क्लासेस से अभिषेक जी, जिसका कि हिसार में बहुत बड़ा नाम है एजुकेशन में। इनसे जानते हैं कि इनका अब तक का एक्सपीरियंस कैसा है हिसार को लेके। अभिषेक जी, City Big News में आपका स्वागत है।
धन्यवाद सर।
जैसे कि आप बाहर से हैं और हिसार में आके आप पढ़ा रहे हो, तो यहाँ का एक्सपीरियंस कैसा है आप अब तक का?
देखिए, हिसार में रहते हुए मुझे 16 साल हो गए और हिसार ही मेरा घर है और जितना प्यार और सम्मान इस सिटी ने मुझे दिया है और मैं इसके लिए हमेशा आभारी रहूँगा। मैं जब बिल्कुल पढ़ाने स्टार्टिंग में आया था तो मेरी एज को लेके, क्योंकि मैं काफ़ी यंग था, तो कुछ पेरेंट्स थोड़े से डरते थे कि पता नहीं नॉलेज है नहीं है, लेकिन कई पेरेंट्स ने मुझ पर बहुत भरोसा किया और हमने पहले ही साल से रिजल्ट्स देना स्टार्ट कर दिया और हर साल आईआईटी में, हर साल पीएमटी में हमने रिजल्ट्स दिए हैं, टॉप हंड्रेड में भी हमारे सिलेक्शंस हुए हैं। और आज की डेट में मैं आपको सच बताऊं तो मुझे पिछले सोलह सालों में कभी भी ऐसा नहीं लगा कि मैं कहीं बाहर से आया हूं या जो है। अब हिसार ही मेरा घर है और मैं यहीं रहता हूं। और मेनली मैं बताऊं आपको कि हिसार के बारे में जो मुझे अच्छी चीज़ ये लगती है कि बच्चों में टैलेंट बहुत है, पेरेंट्स भी बहुत डेडिकेटेड हैं अपने बच्चों को लेके और पेरेंट्स अवेयर हैं, उनको पता है कि क्या कराना है, कैसे कराना है। बच्चे बहुत डिसिप्लिन्ड हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि अब क्लास के अंदर भी अगर आप जाओ तो बच्चों में दिखता है और मैं तो मानता हूँ कि हर बच्चे को अगर मौका मिलेगा तो बच्चा डेफिनेटली आगे बढ़ेगा। और हमारा प्रिंसिपल डे वन से यही है कि सब बच्चों को हम बढ़ने का मौका दें। हर बच्चे में टैलेंट होता है, उसको निखारने की ज़रूरत होती है।
जैसे पहले आप किसी और इंस्टीट्यूट में आप वहाँ पे अपने जॉब करते थे, फिर उसके बाद अपने पार्टनरशिप में आपने किया, अब आपने खुद का आपने सेंटर बनाया है, तो कैसा अनुभव है?
देखिए, सबसे पहले हिसार में जब आया था तब तो मैं जॉब ही कर रहा था। उसके बाद मैंने 2006 में एम्बिशन बनाया था अपने एक पार्टनर के साथ। इस सेशन से हम दोनों ने अलग अलग करने के डिसाइड कर लिया था। तो मैंने अपने नाम से अभिषेक मिश्रा क्लासेस से ही कर लिया। मैं फिजिक्स पे ही फोकस कर रहा हूँ आज की डेट पे। और एक्सपीरियंस हमेशा अच्छा रहा है। जब मैं जॉब कर रहा था वहाँ भी अच्छा था, जब मैं एम्बिशन चला रहा था तो भी वो बहुत अच्छा था। ये भी और अच्छा है, कुछ नया है तो और अच्छा करने की कोशिश हो रही है। और इनफैक्ट हमने अभी इस साल ये कोशिश करी है कि हम और अच्छी टेक्नोलॉजी और अच्छी सर्विसेज और अच्छा फीडबैक सिस्टम क्रिएट करें। क्योंकि देखिए, सिलेक्शन तब होगा जब बच्चा, मैं और पेरेंट्स तीनों कनेक्टेड रहेंगे। तो इसलिए हमने अपने सिस्टम ऐसे डिफाइन किया हुआ है। हमने काफ़ी सारे स्टाफ मेंबर्स भी रखे हैं, हम टेक्नोलॉजी भी बहुत सारा यूज़ कर रहे हैं और अपडेटेड रख रहे हैं चीज़ों को। इससे मुझे उम्मीद ये है कि डेफिनेटली हमारा सिलेक्शन परसेंटेज इस बार कम से कम 20 परसेंट और एक्स्ट्रा आएगा। ऐसे भी हमारा सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी अच्छा रहा है, लेकिन इस साल हमारी उम्मीद ये है कि हम उसको और बढ़ाएँ।
जैसे आप, आपका एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है और उसके बाद हिसार से अभी भी बच्चे एनसीआर के लिए बहुत जाते हैं, तो उन बच्चों को, उन पेरेंट्स को आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मेरा मानना है कि जो बच्चे बाहर जा रहे हैं, देखिए ज़्यादातर बड़े इंस्टीट्यूट्स क्या कर रहे हैं, वो क्या करते हैं, पैसे तो सब बच्चों से ले रहे हैं, अच्छे बच्चों को स्कॉलरशिप दे रहे हैं, लेकिन जब वो बच्चे वहाँ पहुँचते हैं तो वो ना बच्चों को फ़िल्टर आउट कर लेते हैं। टेस्ट लिया, टॉप के तीन बच्चे हर बैच से उठाए, उनको अच्छा बैच दे दिया, अच्छे टीचर्स उनको दे दिए, बाकी बच्चों को वो मान के चलते हैं कि इन बच्चों का सिलेक्शन ही नहीं हो सकता। वो बच्चा धीरे धीरे डिप्रेशन में चला जाता है, क्योंकि पेरेंट्स की उम्मीद है कि मैंने तो बेटा आपको इतनी अच्छी जगह भेजा, आपकी परफॉर्मेंस नहीं आ रही। अब बच्चे को ऐसे टीचर मिले जो उसको चीज़ें समझा ही नहीं पा रहे, तो बच्चे को हमेशा प्रॉब्लम रहती है। हमारा मानना है कि नहीं, अगर बच्चा कोई कमज़ोर है तो आप उसको सबसे बेस्ट टीचर दो, उसको मौका दो आगे बढ़ने का। ज़्यादातर बड़े इंस्टीट्यूट ये नहीं कर रहे। टॉप हंड्रेड रैंक्स के लिए वो लड़ाई लड़ते रहते हैं। कई इंस्टीट्यूट्स रैंक्स खरीदते भी हैं। बच्चा टेस्ट सीरीज़ में था, उसकी भी रिजल्ट दिखा दी, और नहीं भी पढ़ रहा था तो भी पैसे दे के रैंक्स खरीद लिए, क्योंकि बेसिकली उन्होंने इस चीज़ को बिजनेस बना रखा है। जबकि मेरा मानना है कि एजुकेशन एक बहुत नोबल चीज़ है। आप एक बच्चे का करियर नहीं बना रहे, आप भारत का भविष्य क्रिएट कर रहे हैं। आने वाले जनरेशन कैसी होगी, हमारा फ्यूचर कैसा होगा, आने वाली टेक्नोलॉजी कैसी होगी, डॉक्टर्स कैसे होंगे, सब इन स्टूडेंट्स पे डिपेंड करता है। अगर आज हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं निभाएंगे तो आगे हमें भी भुगतना पड़ेगा। अगर आप अच्छे डॉक्टर्स नहीं बनाएंगे, जब हम बूढ़े होंगे हमें डॉक्टर्स की ज़रूरत पड़ेगी, हमें अच्छे डॉक्टर्स की ज़रूरत पड़ेगी, हमें अच्छी टेक्नोलॉजी की ज़रूरत पड़ेगी। वो कहाँ से आएगा? वो यूथ से आएगा। ये सब कुछ है, हमारी इकॉनमी, हमारा फ्यूचर, सब कुछ इन पे डिपेंड करता है। एक अच्छा एनवायरनमेंट, एक मोटिवेटेड वे और एक अच्छी एजुकेशन अगर हम इनको दे देते हैं तो ये हमारे लिए, मेरा मानना है कि देश की सबसे बड़ी सेवा आज की डेट में यही है।
जैसे हिसार एजुकेशन हब है, अभिषेक मिश्रा क्लासेस बेस्ट क्यों मानते हैं आप?
देखिए, मैं अभी तक इसको बेस्ट नहीं मानता, पर मैं कोशिश ज़रूर कर रहा हूँ कि हम बेस्ट ज़रूर बने। मैं उस दिन बेस्ट मानूंगा जिस दिन मेरा पढ़ाया हर एक बच्चा मेरी क्लास से सेलेक्ट होकर चला जाएगा, एक रिस्पॉन्सिबल सिटीज़न बनेगा और देश के लिए कुछ अच्छा करेगा। मैं उस दिन बेस्ट मानूंगा। हम कोशिश ज़रूर कर रहे हैं और हम कोशिश करते रहेंगे। देखिए, लर्निंग एक कंटिन्यूअस फेज़ है।
हमें चेंज करता रहना पड़ता है। आईआईटी पीएमटी के एग्ज़ाम्स बदलते रहते हैं, हर साल बदलते रहते हैं और आपको उस बदलाव को समझना पड़ता है और बदलाव के साथ अपने आप को बदल के अच्छा करना पड़ता है। हमारी लगातार कोशिश यही है। हमारे बच्चे ज़रूर मानते हैं कि हम बेस्ट हैं और ये हमारे लिए बहुत ही गर्व की बात होती है। सिलेक्शंस के वाइज देखा जाए या पेरेंट्स के सेटिस्फैक्शन के हिसाब से देखा जाए तो we are really proud what we are doing, but we are definitely improving और दिन ब दिन हम उसको और बेहतर करेंगे।
ये भी फ़र्क नहीं होता जैसे कि आप फिजिक्स आप पढ़ाते हैं बच्चों को, टीचर हायर नहीं करते, खुद का आपका इंस्टीट्यूट है और बच्चे को इधर उधर भटकने की ज़रूरत नहीं पड़ती, जैसे टीचर चेंज होता है बच्चे को दिक्कत आती है। इस विषय में आप क्या कहेंगे?
हाँ, ये बहुत बड़ी बात है। देखिए, मैं बताता हूँ आपको कि ज़्यादातर दिल्ली या कोटा में क्या होता है कि एक ही चैप्टर को या एक ही सब्जेक्ट को चार पांच अलग अलग टीचर्स पढ़ा रहे हैं। होता क्या है, फिजिक्स एक ऐसी चीज़ है जो एक चैप्टर दूसरे चैप्टर में लेके जाती है, दूसरे तीसरे में, तीसरा चौथे में लेके जाती है और रिदम बनने में वक्त लगता है। जब बच्चा क्लास टेंथ से इलेवेंथ में आता है तो हमें उस समय बहुत ध्यान रखना पड़ता है। पहले तो बच्चे को डर ना लगे सब्जेक्ट से, बच्चे को सब्जेक्ट इंटरेस्टिंग भी बनाना पड़ेगा। देखिए, अब जैसे हम खुद ही पढ़ा रहे हैं, हमारा खुद का इंस्टीट्यूट है, तो हम बेस्ट क्वालिटी देने की कोशिश करते हैं। लेकिन अगर हम किसी को हायर करते हैं तो वो कोशिश करते हैं कि बस ड्यूटी हमारी पूरी हो जाए और ये हो जाए। और ज़्यादातर इंस्टीट्यूट्स क्या करते हैं, वो जैसे कोई अच्छा टीचर है वो सैलरी ज़्यादा मांगते हैं, इंस्टीट्यूट्स को अपने प्रॉफिट से मतलब होता है, तो उनको हटा के वो दूसरे को ले आते हैं। वो कहते हैं ब्रांड वैल्यू तो हमारी है ही, बच्चे का एडमिशन तो हो ही गया, उनको सिलेक्शन से मतलब नहीं होता। जिस कारण से क्या होता है, अब आप कोटा का एग्जाम्पल ले लीजिए, हर साल कोटा में क्या होता है, बच्चा इलेवंथ में जिस टीचर से पढ़ रहा है, चांसेस है कि ट्वेल्थ में वो टीचर किसी और इंस्टीट्यूट में चला जाएगा या नया इंस्टीट्यूट ही बना लेगा। हर साल यही होता है। तो वहाँ बच्चा और टीचर दोनों परेशान होते रहते हैं, पेरेंट्स भी परेशान होते हैं। अब फीस तो आपने दो साल की भर दी, अब टीचर अगर नए इंस्टीट्यूट में चला गया, आपको पढ़ना उन्हीं से है, तो आप दोबारा जाके वहाँ फीस भरो, तो पता चला आपको एक के बदले दुगनी फीस देनी पड़ रही है, परेशानी हुई सो अलग। और जब टीचर चेंज होता है, ठीक है ना, तो बच्चे का ना रिदम बिगड़ता है। और मेरा मानना है कि एक सब्जेक्ट के कंप्लीट नॉलेज रखने वाले टीचर्स बच्चे का ज़्यादा भला कर सकते हैं। देखिए, हमारे ड्रॉपर बैचेस के अंदर चंडीगढ़, दिल्ली, जयपुर, बहुत जगहों से कोटा से पढ़े हुए बच्चे आते हैं और वो क्वालिटी देख के काफ़ी हैरान हो जाते हैं और फिर उनका सिलेक्शन भी उस साल अच्छा खासा हो जाता है। तो मेरा मानना है, देखिए, घर का एनवायरनमेंट स्ट्रेस फ्री एनवायरनमेंट होता है, घर का खाना, माँ बाप की केयर और नॉन सोसाइटी के अंदर रह के पढ़ना बहुत अच्छा होता है। बाहर जाने से पहले बच्चों को हिसार में ट्राई करना चाहिए। हिसार में सेक्टर तेरह खास करके काफ़ी अच्छे टीचर्स हैं यहाँ पे, काफ़ी मेहनती लोग हैं और रिजल्ट्स भी हर साल आ रहे हैं। अगर आप परसेंटेज देखेंगे, जो बच्चे बाहर जाके तैयारी कर रहे हैं, जो रह के तैयारी कर रहे हैं, रह के यहाँ तैयारी करने वाले बच्चों के सिलेक्शन रेशियो ज़्यादा है। तो बच्चों को ट्राई ज़रूर करना चाहिए, रिसर्च कर लेना चाहिए और अगर उन्हें पसंद आता है तो मोस्ट welcome. हम बिल्कुल उनकी फ्यूचर को बनाने के लिए यहाँ बैठे हैं और दिन रात उसके लिए मेहनत कर रहे हैं।
वहीं यहाँ पढ़ रहे स्टूडेंट्स का कहना है कि अभिषेक मिश्रा क्लासेस में एवरेज बच्चे का भी खास ख्याल रखा जाता है। एक्सपर्ट टीचर्स ना सिर्फ इंटेलिजेंट बच्चे को पढ़ाते हैं, बल्कि एवरेज स्टूडेंट्स पर भी उतना ही जोर देते हैं, क्योंकि अभिषेक मिश्रा क्लासेस का मानना है कि टॉपर स्टूडेंट्स का सिलेक्शन कोई खास बात नहीं, लेकिन मिशन है एवरेज स्टूडेंट को टॉपर स्टूडेंट बनाने का।
तो मुझे अब तक जो लगा है, मुझे तो यही लगा है कि जिस तरह से सर हर एक चीज़ को बे, बिल्कुल बेसिक लेवल से शुरू करते हुए समझाते हुए हाई लेवल तक लेकर जाते हैं वो अमेजिंग है बस मैं यही कहना चाहूँगा।
और जो बहुत सारे इंस्टीट्यूट है मार्केट में, उनमें और अभिषेक क्लासेस में क्या फ़र्क है?
सर देखिए जैसे कि मैं बाकी इंस्टीट्यूट में एक दो बार मैंने ट्रायल क्लास लगाई तो मुझे ये लगा है कि वहाँ पर टीचर आते हैं एक ही टोन में बोल के चले जाते हैं। तो क्या होता है कि उससे हम सैचुरेटेड हो जाते हैं हम इतना कंसंट्रेट नहीं कर पाते। सर बीच बीच में मजाक भी करते हैं तो उससे कंसंट्रेशन बनी रहती है और उसमें पढ़ाई में भी आसानी होती है।
जैसे हिसार इस टाइम एजुकेशन हब की तरह चल रहा है, तो आप अभिषेक मिश्रा क्लासेस है उसको आप क्या कहना चाहेंगे, किस लेवल पे?
लाइक um, uh, मैंने बहुत जगह ट्रायल्स लेके देखा तो मुझे लगता है कि सर सर बहुत ज़्यादा अच्छा पढ़ाते हैं और दूसरों यहाँ पे दूसरे टीचर्स के कंपैरिजन में सर बहुत ज़्यादा अच्छे से पढ़ाते हैं। सर के जो क्वेश्चंस होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं सर का एक्सपीरियंस बहुत ज़्यादा है और सर की क्लास में हम बहुत कंसंट्रेशन के साथ पढ़ सकते हैं। उनको यहाँ पे ट्राई करना चाहिए और यहाँ पे जितने भी बच्चे आए हैं वो इस मतलब टीचर किसी और टीचर के पास नहीं गए क्योंकि उनको लगता है कि यहाँ पे अभिषेक सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं और सर बहुत अच्छे से पढ़ाते हैं। तो दूसरों के कंपैरिजन में भी सर सही बहुत एक बेस्ट पढ़ाते हैं।
मेघा जी, जैसे आप कब से क्लासेस ले रहे हो?
मैं इलेवन से यहीं पे ही हूँ।
इलेवन से यहाँ जैसे यहाँ से हिसार से ज़्यादातर लोग बाहर जाते हैं, एनसीआर में जाते हैं, दिल्ली और गुड़गांव की तरफ, आप क्या कहना चाहेंगे उन लोगों को?
मैं उन बच्चों को यही कहना चाहूँगी कि हमें Abhishek Mishra classes is the best. Sir का पढ़ाने का तरीका बहुत ही अच्छा है। सर जो नोट्स देते हैं, जो क्वेश्चंस करवाते हैं, जो टेस्ट होते हैं वो काफ़ी अच्छे लेवल के होते हैं। और ऐसा भी नहीं कि सर सिर्फ बेसिक्स करवाते हैं, बेसिक्स से शुरू होकर एडवांस तक जाते हैं। तो मुझे अभिषेक मिश्रा क्लासेस बेस्ट लगती हैं फिजिक्स के लिए।
जैसे हिसार एक तरह से एजुकेशन हब बनता जा रहा है, तो आपको क्या लगता है अभिषेक मिश्रा क्लासेस में हिसार के साथ किसके साथ कंपटीशन है या नहीं?
सर के साथ मतलब कोई ऐसा टीचर नहीं है जो सर के जैसा इतना अच्छा पढ़ा सके। मैं तो कहीं और गई भी नहीं, सीधा इलेवन से ही यहीं पे ही हूँ।
तो क्या जैसे कंपटीशन की आप तैयारी कर रहे हैं तो क्या लगता है आपको आने वाले रिजल्ट क्या होंगे आपके?
मुझे तो यही लगता है कि सर जैसे पढ़ाते हैं, सर के जो रिजल्ट्स आते हैं मेरा भी अच्छा आएगा।
तो और बच्चों को आप क्या कहना चाहेंगे जो कि एनसीआर की तरफ लोग रुझान करते हैं कि बाहर जाने को हिसार छोड़ के, तो उन बच्चों को आप क्या कहना चाहेंगे?
उन बच्चों को मैं यही कहना चाहूँगी कि यहाँ हिसार में बहुत अच्छी पढ़ाई होती है। जैसे मैं हूँ, मैं अपने पेरेंट्स से दूर रहकर बाहर मतलब इतनी अच्छी पढ़ाई नहीं होती, तो यहाँ अच्छा मतलब फैसिलिटीज़ भी हैं, पेरेंट्स के साथ भी रहना तो काफ़ी अच्छा हो जाता है।
कब से आप क्लासेस ले रहे हो?
अ, मैं इलेवेंथ क्लास से यहीं पे पढ़ रहा हूँ।
जी, तो अभिषेक सर जो पढ़ाते हैं उनका किस तरह का सिस्टम है, किस तरह से पढ़ाते हैं बच्चों को, जो दिमाग में कैसे बैठाते हैं?
एक्चुअली सर का जो सिस्टम है काफ़ी प्लान्ड है। वो सर एक तो टेक्नोलॉजी का काफ़ी अच्छा इस्तेमाल करते हैं और बच्चों के सारे डाउट्स क्लियर होते हैं। कुछ भी क्लास में अगर कोई भी डाउट आता है बच्चे फ्रीली पूछ सकते हैं और सर पूरा टाइम देते हैं। मतलब वीक में ऑलमोस्ट मतलब जब भी हम जाएंगे तो हमें मतलब सर अवेलेबल होते हैं, डाउट्स हम कभी क्लियर कर सकते हैं। और अगर कोई डाउट आता है तो फिर सर मतलब सर
जैसे मार्केट में फिजिक्स के बहुत सारे और भी टीचर्स हैं और सारे इंस्टीट्यूट है, उनमें और अभिषेक मिश्रा सर में क्या फ़र्क मानते हैं?
मैं यही फ़र्क मानता हूँ कि सर का काम काफ़ी प्लान्ड है और बाकी टीचर्स मतलब जो आज पढ़ाना है पढ़ा दिया, नहीं पढ़ाना नहीं पढ़ाया, लेकिन सर सर का सब सब कुछ जो सिस्टम है मतलब सेट है, कुछ अलग से मतलब हड़बड़ी नहीं होती, हमेशा जो कराना होता है वो हो जाता है।
कब से आप क्लासेस ज्वाइन कर रहे हो अभिषेक सर?
मैं प्लस वन से।
प्लस वन से। किस तरह का इनका नेचर है और किस तरह से पढ़ाते हैं बच्चों को?
सर का काफ़ी फ्रेंडली नेचर है। चिल्ड्रंस के साथ में हम ऐसे लगते हैं ना दोस्त हैं जैसे। सर जैसे बिल्कुल दोस्त जैसे ही हैं हमारे लिए, बिल्कुल को वो नहीं है कि कोई टीचर है हमें इतनी दिक्कत है ना कोई सर से डाउट पूछने में कोई प्रॉब्लम होती है, वो बस नॉर्मल रहता है, जैसे हम दोस्त से पूछते हैं वैसे ही सर से पूछते हैं हम।
तो हिसार जैसे एजुकेशन हब है, एक तरह से बहुत सारे इंस्टीट्यूट है, उसमें अभिषेक मिश्रा क्लासेस को क्या आप मानते हैं? जैसे इन्होंने पहले तो किसी के साथ था, किसी इंस्टीट्यूट के साथ इन्होंने किया था, अब अलग से कर रहे हैं, तो क्या मानते हैं आप?
मैं ये मानता हूँ हर एक इंस्टीट्यूट में अपने आप में अच्छा होता है। जो बात है मिश्रा सर वहाँ पे जिस इंस्टीट्यूट में पहले काम करते थे वो भी इसी वजह से था क्योंकि मिश्रा सर वहाँ पे थे। सर वहाँ पे पढ़ाते थे तभी वहाँ पे बच्चे आते थे। अब सेम चीज़ सर ने यहाँ करी है, जितने वहाँ पे थे बल्कि इस बार उससे ज़्यादा ही बच्चे आए हैं यहाँ पे। मतलब कुछ ना कुछ टीचर में खा, खासियत होगी कि बच्चे यहाँ पे अपने आप अट्रैक्ट हो रहे हैं। और बाकी तो सर पढ़ाते हैं बढ़िया, मतलब हमारे साथ हमेशा रहता है।
जैसे आगे कंपटीशन है, आप क्या मानते हैं अभिषेक सर की क्लास आप अटेंड कर रहे हो, क्या कितने परसेंट आप लेके आओगे?
परसेंट के बारे में तो अभी गैस नहीं कर सकता, हर साल स्टैंडर्ड चेंज होते रहते हैं। लेकिन एक चीज़ है, सर की क्लास के अंदर हमेशा लेवल बढ़ता रहता है। किसी भी साल में ऐसा नहीं होता कि पिछले साल वाले नोट्स हैं इसी साल फिर से आ गए। सर के क्वेश्चंस हर साल डेवलप होते हैं, हर साल नए क्वेश्चन लाते हैं सर, अलग अलग सोर्सेज लाते हैं, मुझे नहीं पता कहाँ से, लेकिन हर बार अच्छे क्वेश्चन हमें मिलते हैं, उससे अपने आप टेंडेंसी बढ़ेगी हमारे लगते हैं।
तो आप और बच्चों को क्या कहना चाहेंगे?
और बच्चों को मैं ये कह सकता हूँ, बार बार कहीं गलत जगह डेविएट होने से अच्छा है एक बार आप एक सर्टेन पॉइंट पे अपने आप के बारे में सोचो और अच्छी जगह ट्रायल लो, अगर हम जो भी है प्लस वन प्लस टू में वो आपका हक है, लेकिन एक बार यहाँ ज़रूर आना। यहाँ पे हमें, हम जो यहाँ पे पढ़ते हैं हमें पता है, हमें बहुत अच्छा लगता है और फिज़िक्स हमने बहुत जगह ट्रायल लगाए थे, हमें सही लगता है यहाँ पे। और बाकी काफ़ी कंपेरेटिवली जगहों से काफ़ी ज़्यादा फ्रैंक है सर हमारे लिए।
लेटेस्ट अपडेट के लिए देखते रहिए online channel city big news. नमस्कार।